चैम्प्स, मेरा नाम है Lakshay Verma और आज हम एक प्ले पढ़ेंगे जिसका नाम है fefu and her friends. इस प्ले को Maria Irene Fornes ने लिखा है। मारिया ने fefu and her friends play को 1977 में लिखा था। मारिया एक टैलेंटेड प्ले राइट थी और वो हवाना नाम की जगह से थी। ये प्ले मारिया के one of the popular work है। प्ले की सेटिंग इंग्लैंड 1935 है। प्ले पहली बार स्टेज्ड हुआ था 1977 को। तो चलिए आपका बिना टाइम वेस्ट करे प्ले को इजी लैंग्वेज में समझते हैं। ये प्ले तीन पार्ट्स में डिवाइडेड है। पहले पार्ट की शुरुआत होती है स्टेफनी बेकमैन के लिविंग रूम से। स्टेफनी का दूसरा नाम था fefu. वो लिविंग रूम एक कंट्री हाउस का था जो कि इंग्लैंड में है। तीन वुमेन स्टेज पर हैं। उनका नाम है fefu, सिंडी और क्रिस्टीना। सिंडी और क्रिस्टीना सबसे पहले आते हैं। दोनों बातें कर रहे थे तभी fefu डोर खोलती है और अपने हस्बैंड को शॉटगन से शूट करती है। सिंडी और क्रिस्टीना शॉक हो जाते हैं। fefu उनको एक्सप्लेन करती है कि वो और उसके हस्बैंड एक गेम खेल रहे हैं जिसमें fefu खाली बुलेट्स फायर करेगी और उसके हस्बैंड बचने की एक्टिंग। इसके बाद fefu स्टेज को छोड़कर टॉयलेट फिक्स करने जाती है। सिंडी और क्रिस्टीना उस शॉटगन को सिल्क के स्कार्फ से ढक देती है। fefu स्टेज पर वापस एंट्री लेती है और बाकी गेस्ट भी एक एक करके आने लगते हैं। जूलिया स्टेज पर एंट्री लेती है और वो व्हील चेयर पे होती है। fefu जूलिया को उसका रूम दिखाती है और सिंडी और क्रिस्टीना ऑडियंस को बताते हैं कि एक हंटिंग गेम में डीर को शॉट किया गया। उसके बाद डीर ने जूलिया पर अटैक कर दिया। इसके बाद से जूलिया व्हील चेयर पे आ गई और उसको अटैक्स भी आते हैं, जिसको प्ले में नाम दिया पतीत माल सिजर्स। एमा, पॉला और सू स्टेज पर एंट्री करते हैं। सब एक दूसरे को ग्रीट करते हैं। जब सारे गेस्ट आ जाते हैं तब वो सब इस मीट का मोटिव ऑडियंस को बताते हैं, जो कि होता है फंड रेजर। जूलिया स्टेज पर आती है और शॉटगन को चेक करती है। सिंडी उसको बताती है कि शॉटगन खाली है। जूलिया अपने आसपास की चीज़ों को नोटिस नहीं कर पा रही थी, तो वो अपने रूम में रेस्ट करने जाती है। कैसिलिया की एंट्री से फर्स्ट पार्ट खत्म होता है। पार्ट टू के चार पार्ट्स हैं। पहला है इन द लॉन।
इस पार्ट में ऑडियंस देख सकते हैं कि एमा और fefu बात कर रहे हैं। दोनों बात कर रहे हैं कि वर्ल्ड लवर्स से भर चुकी है। वो लोग सेक्स और जेनिटल्स की बात कर रहे थे। fefu कहती है कि सेक्स एक प्राइवेट एक्ट है जिसे एंजल्स को जज करना चाहिए। fefu सेक्स के टॉपिक से शिफ्ट होती है स्पिरिचुअलिटी के टॉपिक पर। वो शेयर करती है कि वो पेन और क्रेविंग फील कर रही है जो कि उसको बॉदर कर रहा है। fefu स्टेज छोड़कर जाती है और एमा शेक्सपियर के सोनेट 14 को रिसाइट करती है। पार्ट टू का दूसरा पार्ट है इन द स्टडी रूम. इस पार्ट में सिंडी और क्रिस्टीना लव के बारे में बात कर रहे हैं। दोनों काफ़ी जोक्स के बारे में बात करते हैं और उन पर हंसते हैं। दोनों बात करते हैं fefu और उसके एडवेंचरस कैरेक्टर के बारे में। सडनली सिंडी बात करना शुरू करती है अपने ड्रीम के बारे में, जिसमें सिंडी को बहुत सारे मैन मोलेस्ट कर रहे थे। fefu एंटर करती है। पार्ट टू का थर्ड पार्ट है इन द बेडरूम. इस पार्ट में जूलिया अपने रूम में अकेली है। वो सोच रही होती है अपने एक्सीडेंट के बारे में। जूलिया तो कुछ टाइम के लिए मर गई थी, लेकिन जजेस ने उसको चांस दिया व्हील चेयर पर जीने के लिए। जूलिया बात करती है fefu के ऊपर डेंजर की, क्योंकि जजेस को लगता है कि fefu अलग और स्मार्ट है। जूलिया अपने आसपास की चीज़ों को नोटिस नहीं कर पा रही थी और खुद को थप्पड़ मार रही थी। जूलिया लगातार प्रे कर रही थी। सू सीन में एंटर करती है सूप के बाउल के साथ और यह सीन वहीं एंड हो जाता है। पार्ट टू का लास्ट पार्ट है इन द किचन. इस पार्ट में पॉला और सू बात कर रहे होते हैं एक लव अफेयर कितने टाइम तक चलता है। पॉला ने इसके पीछे की मैथ्स को फिगर आउट कर लिया था। वो बताती है three months of love, one year saying it's all right, one year trying to understand what's wrong, two year knowing the end had come, one year finding the way to end it. After separation, two years trying to understand what happened. Total हुआ सेवन इयर्स और थ्री मंथ्स। सू जूलिया के सूप के साथ एग्जिट करती है और फिर कैसेलिया एंटर करती है। कैसेलिया और पॉला पहले लवर्स थे। वो दोनों एक दूसरे से अपने रिलेशनशिप के बारे में बात करते हैं और क्लोजर लेने की कोशिश करते हैं। सीन के एंड में fefu किचन में एंटर होती है लेमोनेड लेने और बाकी सबको एमा की गेम को ज्वाइन करने के लिए पूछती है। पार्ट टू यहाँ ख़त्म होता है।
पार्ट थ्री की शुरुआत होती है सब लोग लिविंग रूम में इकट्ठा हुए ताकि वो फंड रेजिंग इवेंट पर बात कर सकें। वो फर्नीचर को मूव करते हैं ताकि अपनी परफॉर्मेंस दे सकें। fefu स्टार्ट करती है प्राइमरी स्कूल की एजुकेशन की कंडीशन से। ये एक परफॉर्मेंस है तो एमा फोकस करती है कि किसके बाद कौन जाएगा ताकि वो एक सिचुएशन बिल्ड कर सके। एमा ड्रामेटिकली एंटर करती है और उसने रोब पहना था। सबने बाकी का इवेंट रिहर्स किया। रिहर्सल के बाद सबने डिशेस करने का डिसाइड किया और वाटर फाइट भी करी। चेंज करने के बाद सबने कॉफ़ी पी और काफ़ी चीज़ों के बारे में बात करी, जैसे कि एक वुमेन थी जूली, जो कि बहुत सुंदर थी और र्यूमर था कि जूली ने 28 मेन को डेट किया है। जूलिया और fefu लॉन में बात कर रहे थे। जूलिया को लगता है कि अगर fefu उसके पास आएगी तो fefu के साथ भी वही होगा जो जूलिया के साथ हुआ था। क्रिस्टीना एंटर करती है और fefu वहां से चली जाती है। जूलिया क्रिस्टीना को बताती है कि उसको डेथ आते हुए दिख रही है। fefu शॉटगन के बैरल को साफ कर रही है। fefu फिर वहां से चली जाती है। फिर शॉट की आवाज़ आती है और हम जूलिया को ब्लीडिंग करते हुए देख सकते हैं। fefu वापस एंटर करती है एक रैबिट को हाथ में लेकर और वो सब जूलिया को डेड पाते हैं।